अगर आप भी iPhone 12 खरीदने की सोच रहे हैं और आप जानना चाहते हैं कि iPhone 12 का अभी करंटली मार्केट प्राइस क्या चल रहा है और इसके ऊपर कौन-कौन से credit card पे ऑफ़र चल रही है और आप एक छोटी ईएमआई पे इसको कैसे ख़रीद सकते हैं, और ये भी जानना चाहते हैं कि आपको इसको ऑनलाइन ख़रीदना चाहिए कि आपको इसको स्टोर से परचेज़ करना चाहिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कुलविंदर और आज हम iPhone 12 के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि iPhone 12 का अभी करंटली मार्केट प्राइस क्या चल रहा है। अगर आपको iPhone 12 sixty four G B खरीदना है तो इसका प्राइस जो स्टोर्स पर मिल रहा है वो मिल रहा है सिक्सटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ का। मतलब कि इसका जो ओरिजिनली प्राइस जो कंपनी की तरफ से है वो है sixty five thousand nine hundred rupees और इसके ऊपर आपको पाँच हज़ार रुपये का इंस्टेंट स्टोर डिस्काउंट मिल रहा है। मतलब कि सिक्सटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड का ये फ़ोन आपको कैश में स्टोर्स पर मिलता है। अगर आपके पास एच डी एफ सी का credit card है या फिर एच डी एफ सी का डेबिट कार्ड है तब आपको इसके ऊपर तीन हज़ार रुपये का कैशबैक मिलता है, जो कि आपको 120 दिन के अंदर क्रेडिट होता है और आपको इसके ऊपर 6 महीने की नो कॉस्ट ईएमआई मिलती है। मतलब कि 6 महीने के लिए आपको कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करना होता। अगर आप इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट खरीदना चाहते हैं तो उसका प्राइस पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा है। मतलब कि अगर आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला iPhone 12 खरीदना है तो उसका प्राइस स्टोर्स पर sixty five thousand nine hundred rupees है। तो इसके ऊपर भी आपको तीन हज़ार रुपये का एच डी एफ सी का कैशबैक मिलता है अगर आपके पास एच डी एफ सी के कार्ड हैं। और अगर आप इसको एक बहुत ही छोटी ई एम आई पे ख़रीदना चाहते हैं और आपके पास आई सी आई सी का credit card है तब आपके लिए इसके ऊपर बहुत ही अच्छी ऑफर चल रही है। और मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूं आपको, ये देखिए छोटी सी ईएमआई पे आप इसको आईसीआईसी के credit card से खरीद सकते हैं, वो भी नो कॉस्ट पे। मतलब कि दो साल के लिए फ़ोन आपको उतनी ही कॉस्ट करेगा जो कि आप कैश में लेते हैं चाहे आप credit card से लेते हैं। तो उन लोगों के लिए ये ऑफ़र बहुत अच्छी है जो कि एक छोटी सी मंथली ईएमआई देना चाहते हैं और iPhone 12 को यूज़ करना चाहते हैं। इसके बाद बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि iPhone 12 को ऑनलाइन परचेस करना चाहिए कि ऑफलाइन परचेस करना चाहिए, क्योंकि ऑनलाइन के अंदर इसका प्राइस बहुत ही फ्लक्चुएट करता रहता है। कभी ये 54 हो जाता है, कभी ये 58 हो जाता है, कभी ये 60 हो जाता है। देखिए, अगर आपको ना ईएमआई पे लेना है, मतलब कि एक छोटी सी ईएमआई करवानी है, तब तो आपको स्टोर से ही खरीदना चाहिए, क्योंकि iPhone 12 जो है वो स्टोर्स पर नो कॉस्ट ईएमआई पे मिलता है। आपके पास अगर बजाज का कार्ड है, आपके पास जो है कोई आईडीएफसी का कार्ड है, या फिर आप इसको लोन करवाना चाहते हैं, आपका सिबिल स्कोर अच्छा है, तो आप इसको नो कॉस्ट पर 16 मंथ्स तक ईएमआई ले सकते हैं। जेस्ट मनी से आप 0 Downpayment पे 24 मंथ की ईएमआई ले सकते हैं। तो ईएमआई ऑप्शंस जो हैं वो आपको ऑफलाइन स्टोर्स पर ज़्यादा देखने को मिलती हैं as compare to online. Online वही लोग खरीदते हैं जिनको जो है वो कैश में खरीदना है, उनको एक साथ पेमेंट करनी है, तो उनके लिए कई बार हो सकता है कि ऑनलाइन प्राइस जो है वो ज़्यादा सस्ता मिलता है। और मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे रहा हूँ, अगर आपको चेक करना है कि इसका ऑनलाइन प्राइस क्या चल रहा है, क्योंकि मैं अभी बोल दूँ कि इसका प्राइस ये चल रहा है और चार घंटे बाद इसका चेंज हो जाए, इसलिए मैं आपको लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं कि करंटली मार्केट प्राइस iPhone 12 का क्या चल रहा है और आपको इसको स्टोर्स पर खरीदना चाहिए कि आपको इसको ऑनलाइन खरीदना चाहिए, इसका आपको कंपैरिजन करना होगा। अगर आपको इसको ईएमआई पे लेना है तो मैं आपको यही सजेशन देना चाहूँगा कि आपको स्टोर से परचेज करना चाहिए और आपके घर के पास कोई भी ऑथराइज स्टोर हो उससे परचेज करना, और उनके पास ही ये ऑफर्स होती हैं। ऐसे नहीं है कि आप किसी और स्टोर पे चले जाएँ जहाँ पर ये ऑफर चल ही नहीं रही है, तो आपको ये उल्टा महंगा लग सकता है, इंटरेस्ट आपको बेयर करना पड़ सकता है। पर अगर आप ऑथराइज स्टोर पे जाएंगे तो वहाँ पर आपको ये ज़ीरो कॉस्ट पर देखने को मिलेगा। और इस फ़ोन के बारे में कुछ खास बातें बात कर लेते हैं कि इसके अंदर क्या आपको एक्स्ट्रा मिलता है। देखिए iPhone 12 जो है ना वो 5G सीरीज़ है। अगर आप इससे पहले के फ़ोन देखेंगे वो सभी 4G फ़ोन थे, पर iPhone 12 जो है वो 5G फ़ोन है, बहुत अच्छा फ़ोन है। अगर आप सोच रहे हैं आपको जो है तीन चार साल फ़ोन यूज़ करना है तो iPhone 12 आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। कैमरा काफ़ी अच्छा है, साउंड काफ़ी अच्छा है, लाइट वेट है, बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा है और परफॉर्मेंस वाइज भी ये फ़ोन बहुत अच्छा है। मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ, हालांकि यार चोरी हो गया है पर <laughs> क्या करूँ, पर फ़ोन बहुत अच्छा था, मैंने भी फ़ोन लेना है तो मे बी मैं हो सकता है कि iPhone 12 ले लूँ, क्योंकि मैं थोड़ा वेट कर रहा हूँ कि थोड़ी कोई अच्छी ऑफ़र आ जाए तो इसके ऊपर मैं ले लूँ। पर मेरे को ये ICICI credit card वाली ऑप्शन काफ़ी अच्छी लगी है। अगर आपको ये ऑफर ज़्यादा अच्छी लगी है तो जाते जाते आप वीडियो को लाइक जरूर करना दोस्तों। आपके लाइक से मेरा जो है ना मोटिवेशन बढ़ता है और आपके लिए मैं ऐसी ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस लेके आता रहूँगा। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं नई नई वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तभी आपको मेरी नोटिफिकेशंस मिलेंगी। Thank you very much to watch this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।